हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपने कोई भी एबॉर्शन पिल्स खाई है, उसको लेने के बाद में आपकी ब्लीडिंग नहीं रुक रही है, तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए, इसी के बारे में वीडियो में डिटेल में जानेंगे। तो वीडियो को पूरा देखें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि किसी को भी ऐसी प्रॉब्लम हो तो वो सतर्क हो जाए कि मुझे क्या करना चाहिए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जब भी आप कोई भी एबॉर्शन पिल लेते हैं तो एबॉर्शन पिल्स हम लेते क्यों हैं, ये तो आप सब लोग जानते ही होंगे आ, कि किसी भी महिला को अनवांटेड प्रेगनेंसी हो जाती है, जिससे बचने के लिए हम एबॉर्शन पिल का यूज़ करते हैं। जब भी आप कोई भी एबॉर्शन पिल्स लेते हैं तो डॉक्टर की सलाह के बाद ही ले, अपनी मर्जी से या कोई भी केमिस्ट की शॉप से खरीद करके नहीं खाना है, क्योंकि ये आ, जो लोग अपनी मर्जी से खा लेते हैं या किसी भी केमिस्ट की शॉप से या कोई भी रिश्तेदार गाइड कर देता है कि ऐसे ले लो, हमने तो ऐसे ली थी, आप भी ऐसे ले लो, आपका काम हो जाएगा, तो ऐसे ही लोगों का केस बिगड़ता है और उनकी ब्लीडिंग बंद नहीं होती है। कई बार ही लोग डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद भी लेते हैं, डॉक्टर भी कई बार मिसगाइड कर देते हैं, जिसके कारण भी ब्लीडिंग कई दिनों तक चलती रहती है। आप लोगों को कभी भी ऐसी गलती नहीं करना है कि भाई ब्लीडिंग होते होते पंद्रह दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन हो गए और हम इंतज़ार कर रहे हैं कि हमारी ब्लीडिंग कब बंद हो, क्योंकि अगर आप ऐसे काफ़ी टाइम तक वेट करते रहेंगे तो आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है, जैसे यूट्रस में इन्फेक्शन हो सकता है, यूट्रस में स्वेलिंग आ सकती है, आपको ब्लड की कमी हो सकती है, बॉडी का कलर चेंज हो सकता है, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम आपको हो सकती है। ब्लीडिंग नहीं रुकने के क्या-क्या कारण होते हैं, इसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि आपने एबॉर्शन पिल्स जो खाई है तो वो कितने दिन की प्रेगनेंसी पे खाई, क्या सही टाइम पे खाई थी, या बहुत ज़्यादा दिन करने के बाद में, यानी कि आपकी जो प्रेगनेंसी थी वो नौ हफ्ते से ज़्यादा की होने के बाद में आपने एबॉर्शन पिल खाई है। आ, कई बार ये एबॉर्शन पिल का गलत तरीके से यूज़ कर लेना भी एक मेन रीज़न होता है ब्लीडिंग बंद ना होने का, क्योंकि अगर आपने गलत तरीके से उल्टी पुल्टी दवाई खा ली या बहुत ज़्यादा दिनों की प्रेगनेंसी में आपने दवाई खा ली तो ऐसी कंडीशन में आपका एबॉर्शन कंप्लीट नहीं होता है, इनकम्प्लीट एबॉर्शन रह जाता है, जिसके कारण आपकी ब्लीडिंग बंद नहीं होती है। अब ब्लीडिंग बंद नहीं हो रही है तो ऐसे में सबसे पहले आपको क्या करना है कि जैसे आपकी प्रेगनेंसी चालीस दिन की है, पचास दिन की है या साठ दिन की है, अगर इतने दिनों की प्रेगनेंसी है, साठ दिन तक की प्रेगनेंसी है, तो आपकी ब्लीडिंग ज़्यादा से ज़्यादा दस दिन बारह दिन तक चल सकती, इससे ज़्यादा नहीं चलती है।
किसी किसी केस में बारह दिन के बाद में दो चार बूंद, दो चार बूंद आ रहा है तो एक नॉर्मल सी बात है। पर अगर आपको पैड यूज़ करने की ज़रूरत पड़ रही है, इसका मतलब कि आपको अब डॉक्टर से मिल लेना चाहिए। अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जा सकते या कोई भी प्रॉब्लम है, घर से बाहर नहीं निकल सकते, तो हमारी ऑनलाइन कंसल्टेशन अवेलेबल है। अपॉइंटमेंट बुक करके आप मुझसे भी बात कर सकते हैं। जो भी प्रॉब्लम है आप मुझे डिटेल में बता सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि आपको करना क्या है। सबसे पहले तो आपको अपना एक प्रेगनेंसी टेस्ट करके देख लेना, चाहे ब्लीडिंग बंद हो या ना हो। बहुत सारे पेशेंट बोलते हैं, मैं बोलती हूँ कि प्रेगनेंसी टेस्ट करो कि मैडम ब्लीडिंग बंद नहीं हुई, अभी प्रेगनेंसी टेस्ट हम कैसे कर सकते हैं। तो ये आप लोगों के मन में बहुत बड़ा मिथ है। यूरिन का रास्ता अलग है, ब्लड का रास्ता अलग है। तो आप कभी भी ये ना सोचे कि मेरी तो ब्लीडिंग बंद नहीं हुई है तो मैं प्रेगनेंसी टेस्ट कैसे कर सकती हूँ, है ना। तो यूरिन का रास्ता अलग है, आपको यूरिन कलेक्ट करना है और प्रेगा न्यूज़ ला करके, मतलब अच्छी ब्रांड की प्रेगनेंसी टेस्ट ला करके टेस्ट करना है। सबसे पहले ये कंफर्म करना है कि आपका टेस्ट नेगेटिव आ रहा है कि पॉजिटिव आ रहा है। उसके बाद में जिस भी डॉक्टर से आप कंसल्ट करेंगे तो डॉक्टर आपकी सारी कंडीशन पूछेंगे कि भाई आपने कितने दिन आ, की प्रेगनेंसी पे दवाई खाई थी, दवाई खाने का जो आपका ड्यूरेशन था वो कैसा था, किस रूट से दवाई खाई है आपने, कितने टैबलेट्स खाई पांच टैबलेट्स में, और अभी क्या कंडीशन है, आपका पेट दर्द हो रहा है क्या, कमर दर्द हो रहा है क्या, क्लोट्स आ रहे हैं नहीं आ रहे, ये सब चीज़ डॉक्टर आपसे क्लियर करेंगे। उसके बाद में डॉक्टर आपको एक अल्ट्रासाउंड करवाने के लिए बोलेंगे। अल्ट्रासाउंड डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के आधार पे या तो आपका पेल्विक अल्ट्रासाउंड भी करवा सकते हैं, यानी कि अपर भी करवा सकते हैं, या फिर टीवीएस भी करवा सकते हैं। टीवीएस मतलब ट्रांसवेजाइनल जो योनि द्वार से होता है। अगर टीवीएस अल्ट्रासाउंड हम करवाते हैं तो उसमें बहुत क्लियरिटी से ये पता चल जाता है कि कितने टिश्यू बचे हैं, कहाँ पे बचे हैं, यूट्रस के कौन सी कैविटी में है, ऊपर है, नीचे है, बीच में है, साइड में है, किधर है, कितनी मात्रा में बच्चे हैं, ये दवाई से क्लियर होंगे नहीं होंगे, या हमको सफाई यानी कि डीएनसी करवाना पड़ेगा। ये अल्ट्रासाउंड होने के बाद में हम लोग डिसाइड कर सकते हैं रिपोर्ट देख करके कि अभी कितना क्लोट्स बचा है। अगर थोड़ा बहुत मिनिमम क्लोट्स बचा है, दस बीस पच्चीस तीस एम एम बच रहा है, तो हम दवाई दे करके भी क्लियर कर सकते हैं। अगर वो सही जगह पे है, दवाई के द्वारा निकल सकता है तो। पर अगर आपका इनकम्प्लीट एबॉर्शन आ रहा है या एंडोमेट्रियम की जो थिकनेस है वो ज़्यादा आ रही है, जैसे कि 25 एम एम आ रही है, 20 एम एम आ रही है, 30 एम एम आ रही है, तो ऐसी कंडीशन में डीएनसी करवाना बेस्ट रहता है पेशेंट के लिए। इनकम्प्लीट एबॉर्शन है उसमें भी डीएनसी करवाना बेस्ट है, क्योंकि एक तो लंबे टाइम से आपको ब्लीडिंग हो रही है।
दूसरी बात, अगर अभी भी आप मेडिसिन से ट्राई करना चाहोगे और ब्लीडिंग कहीं ज़्यादा हो गई, हीमोग्लोबिन की कमी हो गई, तो ऐसे में आपको हॉस्पिटल में एडमिट होकर ब्लड चढ़वाना पड़ सकता है और फिर आपकी समस्या और बढ़ जाना है, कम नहीं होना है, ठीक है। अब हम बात करें कि कुछ घरेलू नुस्खे भी होते हैं जो कि ब्लीडिंग को रोक सकते हैं। तो जैसे कि घरेलू नुस्खे में आपको चाय बिल्कुल बंद कर देना, मतलब गर्म चीज़ें नहीं लेना है। अगर आपको पेट वेट में दर्द करता है तो हम हॉट वाटर बैग से सिकाई करने की सलाह देते हैं, तो वो नहीं करना है। वो करने के बाद में ब्लीडिंग और ज़्यादा तेज हो जाती है। वजन नहीं उठाना है आपको। अब आपको करना क्या है, जैसे कि जितना हो सके रेस्ट करना है, खाना पीना अच्छे से खाना है, अनार चुकंदर का जूस लेना है आपको, हेल्दी फूड्स लेना है, हेल्दी डाइट लेना है कि भाई खाने में सब कुछ खाए तब ताकि हमें विटामिन्स की, आयरन की, कैल्शियम की, फोलिक एसिड की कमी ना हो, ठीक है। इसके बाद में आ, आप नींबू पानी पियो दिन में दो तीन बार, खट्टी चीज़ें खाना चालू कर दो ताकि उससे ब्लीडिंग कंट्रोल होगी, ब्लीडिंग का जो फ्लो है वो डाउन हो जाएगा। अगर आपको थोड़ा बहुत दर्द रहता है तो आप जैसे मेफ्टाल स्पास या फिर ब्रूफेन टैबलेट ले सकते हैं, पैरासीटामोल भी ले सकते हो, ताकि जो दर्द है वो दर्द बैठ जाएगा तो आपकी जो ब्लीडिंग का फ्लो है वो भी धीरे धीरे कम हो सकता है। इसके बाद में अगर आपको बहुत ज़्यादा हेवी वाली ब्लीडिंग हो रही, बहुत ज़्यादा क्लोट्स भी आ रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में आपको घर बैठ के इंतज़ार नहीं करना है कि मेरी ब्लीडिंग बंद हो जाए बंद हो जाए, आपको हॉस्पिटल जाके एडमिट होना चाहिए। अगर इमरजेंसी में हॉस्पिटल बहुत दूर है तो इसी कंडीशन में आप Texakind 500 हंड्रेड एम जी की टैबलेट लेकर के एक टैबलेट खा ले, आप हॉस्पिटल जाते जाते आपको आराम पड़ जाएगा, ताकि हमारी बॉडी से ज़्यादा ब्लड लॉस ना हो और आपको आगे जाके और समस्या का सामना ना करना पड़े। आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको संपूर्ण जानकारी दे पाई हूँ। धन्यवाद।